अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे kaddu ki kheer 50 लोगों के लिए और ये बनाना सीखेंगे हम बावर्ची से। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम एक medium size का kaddu. तो kaddu को हम इस तरह से छील लेंगे पहले। छील लेने के बाद में हम इसको ग्रेट कर लेंगे। तो इस तरह से हम kaddu को घिस कर रख लेंगे और इसके बाद में ये देखिए बीच वाला जो हिस्सा है वो यूज़ नहीं करेंगे, हम निकाल देंगे। Kaddu के अंदर का जो बीज वाला जो हिस्सा रहता है वो यूज़ नहीं करना है। अब हम सबसे पहले kaddu को गला लेंगे। अब हम इसको एक भगोने में ऐड कर लेंगे। इसमें ऐड करेंगे 4 ग्लास पानी kaddu को गलाने के लिए। मीडियम हीट पे पका लेंगे 20 से 25 मिनट के लिए। तो ये kaddu अच्छे से गल जाएगा। अब ये kaddu अच्छे से गल गया तो अब हम इसको एक साइड में रख लेंगे। Kaddu को गला लेने के बाद में अब हम साबूदाना लेंगे। 200 ग्राम साबूदाना है ये। तो साबूदाने को सबसे पहले हम आधे घंटे के लिए भिगा लेंगे और इसके बाद में इसको पकने के लिए रखेंगे। 2 से 3 ग्लास पानी ऐड करेंगे साबूदाने के अंदर। 15 से 20 मिनट के लिए इसको पकने के लिए रख देंगे। तो ये जो साबूदाना है पहले से ही अच्छे से भीगा हुआ है तो गलने में आसानी हो जाएगी। तो 15 से 20 मिनट तक इसको गला लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब ये साबूदाना बिल्कुल रेडी है। Kaddu और साबूदाना को गला लेने के बाद में अब हम खीर बनाना शुरू करेंगे। ये है 8 लीटर दूध। तो दूध को हमने पहले से ही गर्म करके रख लिया था। दूध यानी कि अच्छे से मलाईदार हो जाना, दूध को अच्छे से पहले गर्म कर लेना है। उसके बाद में अब हम खीर बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले अब हम दूध ऐड करने के बाद में इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे। 2 tablespoon इलायची पाउडर ऐड करेंगे। दूध को अच्छे से पका लेना है। जब ये दूध अच्छे से पकना शुरू हो जाएगा हम इसमें 1500 ग्राम शक्कर ऐड कर लेंगे, यानी कि 1.5 किलो शक्कर है ये। तो शक्कर आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर ले सकते। अच्छे से मिला लेंगे। शक्कर ऐड करने के बाद में ज़ाफ़रान के काड़ियाँ ऐड करेंगे 1 टीस्पून। पका हुआ kaddu ऐड करेंगे। Kaddu ऐड करने के बाद में अब हम इसमें पका हुआ साबूदाना ऐड करेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स का पीसा हुआ पाउडर। तो ड्राई फ्रूट्स में लेंगे 50 ग्राम काजू 50 ग्राम पिस्ता और 50 ग्राम बादाम। तो कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे, यानी कि दरदरा कूट लेंगे। तो इसको ऐड कर लेना है ये पाउडर को इसके अंदर। अब हम इसमें khowa ऐड करेंगे। डेढ़ किलो khowa है ये। Khowa ऐड करने के बाद में अच्छे से मिला लेंगे और अब हम ये पकाएंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे custard powder. 200 ग्राम custard पाउडर लेंगे Vanilla flavour का। दो ग्लास पानी ऐड करेंगे custard पाउडर में और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेना है, लम्स नहीं बनने देंगे इसके अंदर। तो इस तरह से एक हाथ से हम हिलाते जाएंगे और एक हाथ से इसमें custard पाउडर बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा ऐड करते जाएंगे, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है इसी तरह से। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और जैसे ही इसको मिक्स कर लेंगे, फ्लेम ऑफ कर लेंगे हम। फौरी फ्लेम ऑफ कर लेना है custard पाउडर का मिक्सचर ऐड कर लेने के बाद में। फ्लेम ऑफ कर लेने के बाद में अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे हरा फूड कलर ऐड करेंगे। तो ये भी आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से इसमें जितना आप लोग कलर ऐड करना चाह रहे हैं कर ले सकते। अब हम इसमें ऐड करेंगे condensed milk. तो 400 ग्राम के दो डब्बे ऐड करेंगे हम इसके अंदर, यानी कि 800 ग्राम condensed milk ऐड करना है। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसको गार्निश कर लेंगे काजू, बादाम, पिस्ता और रेड चेरीज़ के साथ में। तो 50 ग्राम cherry लेंगे, 20 ग्राम काजू, 20 ग्राम बादाम और 20 ग्राम पिस्ता। बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और cherry के साथ में इसको इस तरह से गार्निश कर लेना है। तो ये देखिए, अब ये जो kaddu ki kheer है बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो जब भी इसको सर्व करेंगे बिल्कुल ठंडी रहना ये। तो जब भी 50 लोगों के लिए बनाना हो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिए। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।